हेलो फ्रेंड, मैं Bipin Prasad आपका अपना यूट्यूब चैनल Asianmaths में स्वागत करता हूं। फ्रेंड, आज का मेरा टॉपिक है Algebra यानी बीजगणित। इस टॉपिक को स्टार्ट करने से पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ साथ बेल आइकन को अवश्य दबाइए ताकि नई नई वीडियो की जानकारी मैं समय समय पर दे सकूं। तो फ्रेंड्स, Algebra का फर्स्ट क्वेश्चन देखिए। अगर four x minus three upon x plus four y minus three by y plus four z minus three by z equal to zero, तो one by x plus one by y plus one by z का वैल्यू निकालना है। फ्रेंड्स, आप यहाँ पर देखिए, इस टर्म और इस टर्म और ये टर्म तीनों का सम दिया हुआ है जीरो। तो हमें क्या करना है, जब तीनों टर्म का सम जीरो दिया हुआ हो, फोर एक्स माइनस थ्री को जीरो पुट कर दीजिए। So four x minus three equal to जब जीरो पुट कीजिएगा, इससे फोर एक्स का वैल्यू निकलेगा थ्री, यानी एक्स इक्वल टू हो जाएगा थ्री बाय फोर। इसी प्रकार इसका भी वैल्यू को हम क्या करना है, जीरो पुट कर देना है। तो इसका भी वैल्यू को जब जीरो पुट कीजिएगा तो इस कंडीशन में भी y का वैल्यू आएगा सेम थ्री बाय फोर। क्यों आएगा? क्योंकि x y z का कोफिशिएंट सब में सेम है और कांस्टेंट टर्म भी सबका सेम ही है, इसलिए y का वैल्यू थ्री बाय फोर, तो z का वैल्यू भी क्या आ जाएगा, इससे थ्री बाय फोर ही आएगा। समझ रहे हैं ना, क्योंकि four z minus three equal to zero, तो z equal to three by four. इसी प्रोसेस से सॉल्व करके y और z का वैल्यू निकाल लेंगे। हमें निकालना है इसका value. So one by x का वैल्यू मैं आप निकाल चुके हैं three by four, three by four plus one by y का वैल्यू निकाल चुके हैं three by four plus one by z का वैल्यू क्या है, इसका भी वैल्यू थ्री बाय फोर है, तो ये रिवर्स हो जाएगा, यानी four by three plus four by three plus four by three. और जानते हैं आप, जब सबका, क्योंकि डिनोमिनेटर सबका सेम है, यानी हर सबका सेम है, तो अंश अंश को सबको ऐड कर दीजिए। So four plus four plus four क्या होगा, ट्वेल्व बाई थ्री, और ट्वेल्व में जब थ्री से भाग दीजिएगा तो आएगा फोर, यानी इसका ऑप्शन होगा ए। क्लियर। इसका सेकेंड मेथड क्या है, सेकेंड मेथड भी देख लीजिए। सेकेंड मेथड में आपको क्या करना है कि four x minus three by x है ना, तो फोर एक्स में एक्स डिवाइड कर दीजिएगा तो यहाँ आएगा फोर, और माइनस थ्री में एक्स डिवाइड कीजिएगा तो three by x plus four y में वाई से डिवाइड कीजिएगा तो फोर आएगा, माइनस थ्री में वाई से डिवाइड कीजिएगा तो three by y plus four z में जेड से डिवाइड कीजिएगा तो फोर आएगा, माइनस थ्री में जेड से डिवाइड कीजिए तो थ्री बाई जेड आएगा equal to zero. So friend, four plus four plus four क्या होगा, ट्वेल्व होगा, माइनस, अब यहाँ क्या है, माइनस थ्री बाई एक्स है, माइनस थ्री बाई वाई है, माइनस थ्री बाई जेड है, तो माइनस थ्री कॉमन में निकाल लेता हूँ, तो यहाँ पर आएगा वन बाई एक्स, यहाँ पर वन बाई वाई, और यहाँ पर क्या आएगा one by z equal to zero. So twelve equal to minus three One by x plus one by y plus one by z को राइट साइड ले जाइए तो ये टर्म पॉजिटिव में चेंज हो जाएगा, यानी three one by x plus one by y plus one by z, है ना। So therefore one by x plus one by y plus one by z का वैल्यू क्या होगा, ट्वेल्व बाई थ्री यानी फोर। इस केस में भी इसका आंसर क्या आ गया, फोर। लेकिन ये सबसे आसान तरीका है, x का value three by four, y का value three by four, z का वैल्यू थ्री बाय फोर निकाल के इसमें रख दीजिए, आंसर आपका आ जाएगा। अब मैं ले चलता हूँ क्वेश्चन नंबर टू की ओर। अगर x माइनस थ्री का whole square plus y minus five का whole square plus z minus four का whole square equal to zero, तो x square by nine plus y square by twenty five plus z square by sixteen का वैल्यू निकालना है। तो फ्रेंड मैं आपको टेक्निक बता चुका हूँ, क्योंकि यह तीनों टर्म का जोड़ यानी सम जीरो दिया हुआ है, तो उस कंडीशन में आपको क्या करना, इस टर्म को जीरो कर देना है, यानी x माइनस थ्री का whole square equal to zero, so x minus three का भी वैल्यू क्या हो जाएगा, जीरो, सो x का वैल्यू इससे निकल जाएगा थ्री, तो इससे x का वैल्यू निकल गया थ्री। इसी प्रकार इससे y के वैल्यू क्या निकलेगा, y minus five equal to zero put कीजिएगा तो y की वैल्यू हो जाएगा फाइव, राइट। एंड z का वैल्यू क्या होगा, जब z माइनस फोर को जीरो पुट कीजिएगा तो z का वैल्यू निकल जाएगा फोर। क्लियर। अब हमें निकालना है x square by nine, y square by twenty five, z square by sixteen का करा वैल्यू क्या होगा। सो x का वैल्यू क्या निकला है, थ्री, यहाँ पर रख दीजिए थ्री का स्क्वायर बाय नाइन प्लस y का वैल्यू फाइव है तो रखिए फाइव का स्क्वायर बाय ट्वेंटी फाइव, और z का वैल्यू फोर है तो फोर का स्क्वायर बाय सिक्सटीन, सो इसका वैल्यू हो जाएगा नाइन बाय नाइन, इसका होगा twenty five by twenty five, इसका क्या होगा सिक्सटीन बाय सिक्सटीन, ये भी कैंसिल, सब कैंसिल हो गया, यानी one plus one plus one equal to क्या होगा थ्री, यानी ऑप्शन सी। क्लियर। अब मैं ले चलता हूँ लास्ट क्वेश्चन की ओर। अगर टू ए माइनस वन का whole square plus four b minus three का whole square plus four c plus five का whole square equal to zero, तो a cube plus b cube plus c cube minus three a b c upon a square plus b square plus c square की वैल्यू निकालना है। फ्रेंड इससे पहले भी दो क्वेश्चन में मैं आपको कुछ टेक्निक बताया हूँ, इसमें भी वही टेक्निक आपको लगाना है। क्या लगाना है, कौन सा टेक्निक लगाना है कि टू ए माइनस, चूंकि तीनों टर्म का सम यानी जोड़ जीरो दिया हुआ है, इसलिए अंदर वाले पोर्शन को जीरो पुट कर दीजिए, इसको भी जीरो पुट कर दीजिए और इसको भी जीरो पुट कर दीजिए। ठीक है, इसको जब जीरो रखिएगा वैल्यू यानी two a minus one equal to zero रखिएगा तो ए का वैल्यू क्या हो जाएगा वन बाई टू। इसी प्रकार यहाँ से बी का वैल्यू निकल जाएगा तो बी का वैल्यू क्या होगा four b minus three equal to zero, so b का वैल्यू हो जाएगा थ्री बाय फोर। और four c plus five equal to zero तो सी का वैल्यू हो जाएगा minus five by four, c का वैल्यू हो जाएगा माइनस फाइव बाय फोर। कैसे हुआ ये तो आप समझ गए होंगे, four c plus five equal to zero, so four c equal to minus five, so c का वैल्यू निकल जाएगा माइनस फाइव बाय फोर। हमें वैल्यू किसका निकालना, a cube plus b cube plus c cube minus three a b c. Friend आपको ये भी याद होगा, मैं बताया हूँ कि अगर a plus b plus c equal to zero हो तो a cube plus b cube plus c cube minus three a b c का वैल्यू जीरो होता है, मैं बताया हूँ ना। तो इसमें a plus b plus c का पहले एक बार ऐड करके देख लेते हैं, क्या जीरो तो नहीं आ रहा है, तो ऐड कीजिए। तो ए का वैल्यू दिया हुआ है वन बाय टू, बी का वैल्यू दिया हुआ है थ्री बाय फोर और सी का वैल्यू दिया हुआ है minus five by four. LCM लीजिए तो एलसीएम होगा फोर, तो फोर में टू से डिवाइड कीजिएगा तो टू आएगा और टू को वन से मल्टीप्लाई कीजिएगा तो टू आएगा। फोर में फोर से डिवाइड कीजिएगा तो वन, वन को थ्री से मल्टीप्लाई कीजिएगा तो थ्री, और फोर को फोर से डिवाइड कीजिएगा तो वन, और वन को फाइव से मल्टीप्लाई कीजिएगा तो फाइव ही आएगा। सो फ्रेंड टू प्लस थ्री फाइव और माइनस फाइव बाय फोर यानी जीरो, यानी a plus b plus c का वैल्यू निकल गया जीरो। हमें वैल्यू निकालना है इसका। सो फ्रेंड इसका जो वैल्यू किसके इक्वल होगा, क्योंकि a cube plus b cube plus c cube minus three a b c का वैल्यू क्या हो जाएगा जीरो। कब? जब a plus b plus c का वैल्यू जीरो हो। सो इसका वैल्यू हो गया जीरो और divide by a square plus b square plus c square यानी जीरो, यानी इसका ऑप्शन होगा डी। फिर मिलेंगे नए वीडियो के साथ। जय हिंद।